दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप yono sbi का username और password भूल जाते हैं तो फिर से कैसे पता करना है। और दोस्तों, और एक चीज़ कि अगर आप yono sbi में एम पिन से लॉगिन करते हैं और एम पिन भी भूल जाते हैं, तब तो फिर आपको जो है username और password पता करना ही होगा फिर से लॉगिन करने के लिए। यानी yono sbi को फिर से लॉगिन करने के लिए आपको username और password का जो है ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि एम पिन जो है ये टेम्प्रोरी होता है। ये जस्ट आपको जो है बार बार username और password ना देना पड़े, इसलिए एम पिन बनता है। लेकिन अगर आपका yono sbi डिलीट हो जाता है या फिर आप username और password भूल जाते हैं, तो फिर से जब आप yono sbi को लॉगिन करेंगे तो यही username और password आपको देकर फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि अगर हम लोग नेट बैंकिंग यानी कि yono sbi का, और दोस्तों नेट बैंकिंग हो या फिर yono sbi हो, username और password दोनों सेम होता है, दोनों जगह सेम username और password का यूज होता है लॉगिन करने के लिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि नेट बैंकिंग का username और password या फिर yono sbi का username और password को कैसे पता करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जो है क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है S B I online. S B I online पे टाइप करने के बाद देखिए यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का W W dot online S B I dot com आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे हमें जो है लॉगिन करने का ऑप्शन देगा। तो यहाँ पे देखिए पर्सनल बैंकिंग के लॉगिन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक कर देना। इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमें एस बी आई ऑनलाइन पे लेके आया है, username और password लॉगिन करने का ऑप्शन दिया है। तो यहाँ पे जस्ट स्क्रॉल करके नीचे आना, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा forgot username login password, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते देखिए यहाँ पे पहले से किया हुआ है forgot my login password. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है यहाँ पे forgot my login password पर क्लिक किया हुआ है। और यहाँ पे सबसे पहले हम लोग को जो है username पता करना है, क्योंकि लॉगिन करने के लिए सबसे पहले username मांगता है, इसके बाद लॉगिन password। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे username। तो चलिए मैं username पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए आ गया है ट्रबल लॉगिन इन में username। इसके बाद यहाँ पे नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही देखिए username को पता करने के लिए क्या-क्या देना होगा आपको, सी ऐप नंबर, इसके बाद कंट्री सेलेक्ट करना है, इसके बाद रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और फिर कैप्चा देना है। चलिए मैं ये सारा फिलअप कर देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने सी ऐप नंबर, कंट्री और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और फिर कैप्चा भी डाल दिया है। इस तरीके से आप भी डाल दें। इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है।
और फिर सबमिट पे क्लिक करने के बाद देखिए रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाता है, तो ओटीपी को यहाँ पे इंटर करना है। और फिर यहाँ पे ओटीपी को इंटर करने के बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करते ही देखिए दोस्तों यहाँ पे हमें जो है यूज़र नेम सेंड कर दिया गया है और साथ ही साथ यहाँ पे हमें बता भी दिया गया है कि हमारा यूज़र नेम क्या है। Login user name has been send to your registered mobile number, login user name is, देखिए यहाँ पर भी बता दिया गया है और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी भेज दिया गया है। चलिए अब हम लोग बैक वापस लॉगिन के पेज पे आते हैं। फिर यहाँ पे दोस्तों बैक आने के बाद यहाँ पे फिर से हमें जो है फॉरगॉट यूज़र नेम लॉगिन पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे ऑलरेडी किया हुआ है फॉरगॉट माई लॉगिन password. इस बार हम लोग लॉगिन password पता करेंगे और यूज़र नेम हमें पता चल गया है। इसके बाद हम लोग लॉगिन password पता करेंगे। तो चलिए इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे लॉगिन password को पता करने के लिए क्या-क्या मांगा जा रहा है। User name, account number, country, mobile number, date of birth और फिर कैप्चा है। तो हमें तो यूज़र नेम पता चल गया है। चलिए अब हम लोग सारा फिलअप कर देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे user name, account number, country, mobile number, date of birth और कैप्चा डाल दिया है। इसके बाद नीचे सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते देखिए यहाँ पे फिर से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पे ओटीपी आ गया है, तो यहाँ पे ओटीपी को इंटर कर देना है। और फिर यहाँ पे ओटीपी को इंटर करने के बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए आगे बढ़ने के लिए तीन ऑप्शन दिया गया है। एक तो आप आगे बढ़ सकते हैं एटीएम कार्ड डिटेल्स देकर, या फिर प्रोफाइल password देकर, या फिर reset your login password with branch activation, या फिर आप ब्रांच जाके एक्टिवेशन करवा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों अगर आपको प्रोफाइल password याद है तो आप सेकंड ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, और नहीं तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं एटीएम कार्ड डिटेल्स। और जिनका एटीएम कार्ड नहीं है वो प्रोफाइल password से आगे बढ़ सकते हैं। और फिर अगर आपको प्रोफाइल password भी नहीं पता है तो फिर मैं नेक्स्ट वीडियो पे आप लोगों को बताऊंगा कि प्रोफाइल password कैसे पता करना है। तो फिलहाल यहाँ पे जो है मैं एटीएम कार्ड डिटेल्स ही ले लेता हूँ, क्योंकि अधिकतर लोग को जो है प्रोफाइल password याद नहीं रहता है। तो एटीएम कार्ड डिटेल्स से कैसे करना है, चलिए मैं फर्स्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक करते ही अभी जो है हमें आगे लेके जाएगा। एटीएम कार्ड डिटेल्स पे सबमिट सबमिट करने के बाद देखिए यहाँ पे card number, display name, card type आ गया है। इस पे यहाँ पे सर्कल पे आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करते देखिए यहाँ पे एटीएम कार्ड डिटेल्स में क्या-क्या देना है। यहाँ पे वैलिड और एक्सपायरी डेट जो है मंथ ईयर देना है, कार्ड होल्डर नेम और पिन देना है और फिर नीचे कैप्चा। तो चलिए मैं यहाँ पे जो है सारा फिलअप करने के बाद प्रोसीड पे क्लिक कर देता हूँ। प्रोसीड पे क्लिक करते देखिए हमारा जो है डेबिट कार्ड वैलिडेशन सक्सेस बता रहा है। यहाँ पे वेट करना है, हमें ऑटोमेटिक जो है बैक लेके आएगा और यहाँ पे न्यू password बनाने का ऑप्शन दे देगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें जो है न्यू password बनाने का ऑप्शन दे दिया है, इंटर न्यू लॉगिन password और नीचे कंफर्म न्यू लॉगिन password. तो यहाँ पे दोस्तों हमें न्यू लॉगिन password बनाने का ऑप्शन दे दिया है। और दोस्तों password कैसा होना चाहिए, कोई भी नेम या वर्ड लिखेंगे तो पहला लेटर कैपिटल दें और एक साथ एट द रेट लगा के कोई नंबर दे देना है। जिससे आप कोई नेम लिखेंगे तो पहला कैपिटल दे दे, बाकी सब छोटा अक्षर रहेगा और फिर एट द रेट लगा के कोई नंबर दे दें। तो चलिए मैं यहाँ पे न्यू लॉगिन password बना लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे दोस्तों न्यू लॉगिन password बना लिया है, कंफर्म भी कर दिया है। इसके बाद नीचे सबमिट पे क्लिक कर देना है और फिर सबमिट पे क्लिक करते ही दोस्तों देख सकते हैं your login password has been reset successfully. तो इस तरीके से दोस्तों हमें जो है username और लॉगिन password पता चल गया है। इसके बाद दोस्तों प्ले स्टोर से yono sbi को डाउनलोड करके username और password देकर लॉगिन कर लेना है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोगों ने सीखा कि अगर नेट बैंकिंग का username और password भूल जाते हैं तो कैसे पता करना है। तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय, thanks for watching.